Dear viewers, welcome back to the channel. दोस्तों, लास्ट वीडियो में हमने एमजी, स्कोडा और टोयोटा का brand wise sales figure जाना था मार्च 2022 का। और दोस्तों, इस वीडियो में हम बाकी शेष कार ब्रांड्स का sales फिगर मार्च 2022 का जानेंगे। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। और हाँ, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, जिससे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंचे। तो पहले बात कर लेते हैं इस लिस्ट में लीस्ट selling car brands की, तो वो रही सिट्रॉन। सिट्रॉन की केवल 59 यूनिट बिकी हैं। और दोस्तों, हम इसका ईयर ऑन ईयर कंपैरिजन नहीं कर सकते हैं क्योंकि मार्च 2021 में ये इंडिया में आई ही नहीं थी। और आगे बढ़ें, बात कर लेते हैं इस लिस्ट के टेंथ पोजीशन की, तो टेंथ पोजीशन पर है जीप। जीप की 1020, 1020 यूनिट बिकी हैं। जीप का sales figure year on year comparison में 7.52% कम हुआ है मार्च 2021 के मुकाबले। और आगे बढ़ें, बात कर लेते हैं नाइन्थ पोजीशन की, तो नाइन्थ पोजीशन पर है निसान। निसान की 2456 यूनिट बिकी हैं। निसान का भी sales फिगर दोस्तों 42.13% कम हुआ है मार्च 2021 के मुकाबले, क्योंकि मार्च 2021 में निसान की 4244 यूनिट बिकी थी। और एट्थ पोजीशन पर इस लिस्ट में है वोक्सवैगन। वोक्सवैगन की 4028, 4028 यूनिट बिकी हैं। वोक्सवैगन का sales फिगर हालांकि 84% ज़्यादा हुआ है मार्च 2021 के कंपैरिजन में। मार्च 2021 में वोक्सवैगन की 2186 यूनिट बिकी थी। और इसके बाद सेवन्थ पोजीशन पर है दोस्तों रेनो। रेनो की 6568, 6568 यूनिट बिकी हैं। हालांकि इसका sales फिगर 40.52, 40.52% कम हुआ है, क्योंकि रेनो का sales फिगर मार्च 2021 में ग्यारह हज़ार तिरालीस, eleven thousand forty three unit था। और इसके बाद सिक्स पोजीशन पर है होंडा। होंडा की 7187 यूनिट बिकी हैं। होंडा का भी sales फिगर 22.92, 22.92% कम हुआ है मार्च 2021 के कंपैरिजन में। मार्च 2021 में होंडा की 9324 यूनिट बिकी थी। और आगे बढ़ें, अब बात कर लेते हैं इस लिस्ट के फिफ्थ पोजीशन की, तो फिफ्थ पोजीशन पर है किया। किया की 22,622, 22,622 यूनिट बिकी हैं। इसका sales फिगर हालांकि 18.44%, 18.44% ज़्यादा हुआ है मार्च 2021 के मुकाबले। मार्च 2021 में किया की उन्नीस हज़ार सौ, nineteen thousand hundred unit बिकी थी। और इसके बाद बात करें फोर्थ पोजीशन की, तो फोर्थ पोजीशन पर है अपनी महिंद्रा। महिंद्रा की 27,663 यूनिट बिकी हैं। महिंद्रा का sales फिगर 79.73, उन्यासी दशमलव सात तीन परसेंट ज़्यादा हुआ है मार्च 2021 के मुकाबले, क्योंकि मार्च 2021 में महिंद्रा की पंद्रह हज़ार तीन सौ इक्यानवे यूनिट बिकी थी। और आगे बढ़ें, अब बात कर लेते हैं इस लिस्ट के थर्ड पोजीशन की। तो थर्ड पोजीशन पर है टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स की बयालीस हज़ार दो सौ पंचानवे, forty two thousand two hundred ninety five unit बिकी हैं। इसका भी sales फिगर, टाटा मोटर्स का भी sales फिगर फोर्टी थ्री, तिरालीस परसेंट ज़्यादा हुआ है मार्च 2021 के मुकाबले। मार्च 2021 में टाटा मोटर्स की केवल उनतीस हज़ार छः सौ पचपन, twenty nine thousand six hundred fifty five unit बिकी थी। और सेकंड पोजीशन पर है हुंडई। हुंडई की फोर्टी फोर थाउजेंड फिफ्टी, चौवालीस हज़ार पचास यूनिट बिकी हैं, जो कि मार्च 2021 के मुकाबले चौदह दशमलव चार छः, fourteen point four six percent, क्योंकि मार्च 2021 में हुंडई की इक्यावन हज़ार छः सौ, fifty one thousand six hundred unit बिकी थी। और फाइनली बात कर लेते हैं भारत की सबसे ज़्यादा बिकने वाली ब्रांड मारुति की। तो मारुति की एक लाख तैंतीस हज़ार आठ सौ इकसठ, one lakh thirty three thousand eight hundred sixty one unit बिकी हैं। इसका sales figure eight point four four percent कम हुआ है। इसका sales फिगर मार्च 2021 में one lakh forty six thousand two hundred three unit बिकी थी, एक लाख छियालीस हज़ार दो सौ तीन यूनिट। तो देख सकते हैं दोस्तों, यही रहा सभी कार ब्रांड्स का sales फिगर मार्च 2022 का। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और हाँ, एम जी, टोयोटा और स्कोडा का भी जानना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप उनका भी sales फिगर जान सकते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों का दिन शुभ हो। और हाँ, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, जिससे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंचे। Once again thank you.